Sanjay Ne Bulaye Gunde, सबके सामने Charu ने किया Dev की तारीफ। स्टार प्लस का शो yeh rishta kya kehlata hai कि आने वाले एपिसोड में हम सभी देखेंगे कि संजय जल्द से जल्द Charu और नीरज की शादी करवाना चाहता है, क्योंकि उसके लिए बिजनेस डील बहुत इंपॉर्टेंट है। अब संजय को पता है कि घर वाले इतनी आसानी से शादी नहीं होने देंगे, तो संजय ने कुछ बाउंसर बुलवाए हैं और ये बाउंसर मंडप के चारों ओर है। अब यहाँ पर अरमान, अभीरा और घर के बाकी सदस्य मंडप तक पहुँचने की कोशिश कर रहे हैं, Charu से रिक्वेस्ट कर रहे हैं, लेकिन Charu मजबूर है। ना तो वो लोग मंडप तक पहुंच पा रहे हैं और ना ही Charu खुद के लिए स्टैंड लेती है। अब जब बार-बार घर वाले कहते हैं कि ज़रूरी नहीं है कि हमेशा माँ बेटी को सिखाए, कभी-कभी स्टैंड लेना बेटी भी माँ को सिखा सकती है। इन सब बातों को सुनने के बाद Charu को फाइनली ये रियलाइज़ होता है कि उसे अपने लिए स्टैंड लेना चाहिए। अब सबसे पहले Charu आग में पानी डालकर फेरों के अग्नि को बुझा देती है। इसके बाद वो नीरज को ज़ोरदार थप्पड़ लगाती है और कहती है कि मैं तुमसे बार-बार रिक्वेस्ट करती रही कि प्लीज़ मत करो, मुझे ये पसंद नहीं आ रहा है, मैं अनकंफर्टेबल फील हो रही हूँ, लेकिन तुम्हें ऐसा लगा कि मैं अपने बॉयफ्रेंड की वजह से ऐसा बोल रही हूँ। इसके बाद Charu बोलती है कि I hope तुम्हें ये समझ आया होगा कि ना का मतलब ना ही होता है। वेल, इतना सब कुछ हो जाने के बावजूद भी संजय को डील की पड़ी है और वो Charu की शादी ज़बरदस्ती नीरज से करवाना चाहता था। इसके बाद वह दादी सा आती है और दादी सा संजय को सबक सिखाती है। आप क्या कुछ कहना है इस पूरी UPDATE को लेकर, आप अपना ओपिनियन हमें कमेंट के जरिए ज़रूर बताइए और साथ ही टेलीविज़न से जुड़ी सभी लेटेस्ट UPDATE के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को।